हलो दोस्तों नमस्कार चहिंद चयας स्री रामहर हर महादेव कैसे हो आप सब दोस्तों मेरा नाम है आशीस अब बहूँ स्वागत करता हूँ आप लोगों का अपने इस युटी चैनल में जिसका नाम है भारत दर्सन वरीतogenous तो दोस्तों भारत दर्सन के इस कड़ी में आज हम आपको दिखाने वाले हैं मुंबई के सांता ग्रोज में इस्थित जुहू कोलिवारा का इलाका वो भी साम के समय का तो फिलाल दोस्तों इस टाइम पे हम लोग हैं महारश्टर के मुंबई में और मुंबई में इस टाइम पे मैं हूँ जुहू कोलिवारा में जोगी जुहू बीच के एकदम से पास का इलाका है तो फिलाल मैं रूम से निकल गर के बाहर रोड पर आ चुका हूँ ये बाहर का नजारा देख सकते हैं कितना सुहावना आए और इस टाइम पे दोस्तों जो है मानसून का मानसून चल रहा है तो यहाँ पर भेंकर बारिस लगातर जारी है सुबह भी साम भी दुपहरे में बिलकुल से बाहर निकलने का मोका नहीं मिला लेकिन मुंबई का तो यह है यहाँ पर लोगों के एक हाथ में खाने का बाएग और दूसरे हाथ में चाता रहता है तो इसलिए जो यहाँ के लोकल के लोग है उनके लिए काफी मतलब की कोई दिक्कत की बात नहीं लेकिन जैसे हम लोग जैसे बाहर के लोग आते हैं आपर तो उनलोगों की यादद नहीं होती ही, हाथ में छित्री रखने की तो उनलोगों काफी दिक्कत होती है लेकिन फिलाल काफी मजा़ा आ रा हा यहाँ अपर तो फिलाल हम लोग जिहूद कॉली वारास निकल कर आशेखे हैं में रोड पे ये जो में डोड आप लोग देख रहे हो ये आंगे चला जाता है इधर वर्जोवा बीच के लिए और ये डोड आता है पुरा में सांता कुरूज देलवे स्टेशन से तो फिलाल हम लोग में डोड पर आचुके हैं और यहां से हम लोग जाने वाले हैं दोस्तों सांता यहां पर सबसे बड़ी बात ही है कि मुंबाई कि मुंबाई कभी भी रुकती नहीं है में सा चलती ही रहती है मुंबाई में आने के बात मुझे एक बात सीखने को मिली कि दोस्त यहां पर समय की बहुत बड़ी कीमत है अगर तुम एकर मुंबाई में रुक गए तो समझे तो आप कुछ नहीं कर पाओगे यहां पर क्या है यहां पर चलते ही रहने चलते ही रहना होता है तो मिजरा से भी रुख गए तो वहीं पर समझने कि वहीं से आप पीछी हो जा sowगे है दो फिलाल जहां पर मैं ख़ड़ा हूं यहां से अंदेरी और एरपोर्ट पास में ही है तो फिलाल दोस्तों इस टमपर मैं आ गय हूं लाल बत्ती पर और लाल बत्ती पर यहां ब स्गनल पर यहांपर क्या होता ह teasingल कि यहां पर बर फिर वहीं से पहुँचेंगे हम लोग और यह देखिए हम लोग आ गए है यह मेरे ठीक सामने यह दुकेती और पोर्से का सोरूम भाई